हेलो दोस्तों, होली का तेहार हिंदू समोधाय के सबसे प्रमुख तेहारों में से एक है होली का एक महत्पुर्ण हिस्सा है होली का तेहन इसे फार्गुन मास की पुर्णीमा को मनाया जाता है तथा इसके अगले दिन रंगुलाल की होली होती है कई अन हिंदू तेहारों की तरह होली भी बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है हम हर वर्ष बड़े ही धूमधाम से रंगों का तेहार होली मनाते हैं उससे एक तिन पहले मुख्य होली का तेहार मनाया जाता है जिसे होली का देहन कहते हैं इसमें सुभर की समय लोग वहां जाकर पूजा करते हैं जहां रात को होली का देहन होना होता है और रात में धुमधाम से होली का देहन किया जाता है। हर तेहार की अपनी एक कहानी होती है जो धार्मिक मानिताओं पर आधारित होती है। होली के पीछे भी एक कहानी है इसके कथा सतियुक के एक दैत राज हिरनकश्यक वो उसके पुत्र भक्त प्रहलात से जुरी ही है महरसिक कश्यक की पतनी दक्ष पुत्री दती के गर्ण में दो महानकड़क्रमी बालको का जन हुआ इन में से बरे का नाम हिरनकश्यक और छोटी का नाम हिरन्याश्थ था दोनों ही महबलसाली, महपड़क्रमी और आतमबल संपन थे दोरों भायों ने युद में देखताओं को पराजित करके स्वर्प पर अधिकार कर लिया एक समय जब हिरन्याच ने प्रित्वी को पाताल में ले जाकर छिपा दिया तब भगवान विश्णू ने बाराः अफ्थार लेकर प्रिट्वी की रक्ष्टा के लिए रणयाच का बत्थ किया अपने प्रिय भाई रणयाच के बत्थ से दुखी होकर हिरनकश्यप महिंद्रच परवत पर चला गिया वह भगवान विश्णु द्वारा अपने भाई की हत्या का बदला लेने के लिए ब्रह्मा जी की गोर्त पस्या करने लगा तभी इंद्र आदी देवताओं ने हिरनकश्यत के राज पर आकमन कर दिया और उन्हें राज विहीन कर दिया द्यात गर इस युध में पराजित हुएं और पाताल लोग को भाग गयें देवराज इंद्र को लगा कि सारे द्यात डर कर पाताल लोग में जाकर छुप गयें बस हिरनकश्यत की पतनी कयाधू ही महर में शेश है हिरनकशव की पत्नी कयादू को बंदी बना लो देवराज इंद्र ने हिरनकशव के महल में प्रवेश करके उसके पत्नी कयादू को बंदी बना लिया तब उनकी पत्नी ने कहा मुझे छोड़ दीजे राज इंद्र मैं अगर बती हूँ तब इंद्र ने कहा नहीं हम एक दक्ष की पत्नी को यहां नहीं छोड़ सकते यह हम सभी देवताओं के लिए हनिकारक है देवराज इंद्र कयादू को बंदी बना कर ले जाने लगे तभी रास्ते में उनकी देव नारत से भेट हो गई तब कयादू कहती है कोई बचाओ मेरी रख्षा करो तब नारत मुनी कहते हैं नारायन नारायन देवराज कयादू को कहां ले जा रहे हो तब देवराज इंद्र ने कहा देवरशी नारत इसके गर्ण में हिरनकश्यव का अंस है अगर हो जीवित रहा तो एक दैत और जम ले मैं ऐसा कदापी नहीं होने दूँगा तब नारज जी ने कहा नहीं देव राज इंद्र कयाधू के गर्ण में पल राश इशु आगे चल कर भगवान विश्णू का परमभक्त बनेगा इसे मारना तुम्हारी शक्ति के बाहर है अतहिसे छोड़ दू नारज जी के कथन का मान रखते वे इंद्र ने कयाधू को छोड़ दिया और वापस चले गए नारज जी कयाधू को आस्रम में ले आए और बोले बेटी तुम यहां आराम से रहो जब तक तुम्हारा पती हिरनकर्षप अपनी तपस्या पूरी करके नहीं लोटता तुम इसी आस्रम में रहोगी त सुख पुर्वक रहने लगी जिसका गर्म में पल रह शिशू पर भी गहरा प्रभाव पड़ा धगवान विश्णू के नाम का जाक कयाधू और उसकी होने वाले बच्चे के कानों में सदैप पड़ता रहता था धीरे धीरे समय बीता और कयाधू ने एक पुत्र को जन दि गया और वह तीनों लोगों पर अत्याचार करने लगा कुछ समय बाद कयाधू भी प्रहलाद को लेकर राजमहल में आ गई भक्त प्रहलाद शिक्चा दिक्चा ग्रहन करने गए तो वहां भी वह स्री हरी का नाम ही जबते थे जब यह बात हिरंकश्यक को पता चली तो वह आ गया अरे यह बरा दुरात्मा है इसको मार डालो अब इसके जीने से कोई लाव नहीं है क्योंकि यह शत्रु प्रेमी तो अपनी कुल का ही नाश करने वाला हो गया है तब कयाधू ने कहा नहीं नहीं स्वामी ऐसा मत कीजिए मेरे लाल मेरे बालक को छोड़ दिजिए यह आपका पुत्र है सैनिको ने प्रहलात को अनेकों प्रकार से माने की चेश्टा की पर उनके सभी प्रयास स्री हरी की किर्पा से असफल हो जाते थे हिरनकशन ने प्रहलात की हाथ पैरबांद कर समुद में फिकवा दिया जहां विश्यले सापों ने डस लिया और परवत्ष प्रणाद को कुछ फी नहीं हुआ विश्मिला भोजन खानी के बाद भी प्रणाद को कोई असर नहीं हुआ प्रणाद को मारने के सब प्रकार के प्रयास बिफल हो चुके थी एक दिन ही रंकशक इसी चिंता में डूबा हुआ था तब ही उसकी बेहन होलीका उसके पास आई और बोली भाईया मैं इतनी महान बलशाली राजा को इस तरह चिंता में डूबा नहीं देख सकती आपको आपकी सभी चिंताओं से मुक्ति दिलाने के लिए मैं आपके पास एक प्रस्ताओं लेकर आई हूँ तब ही रनकश्यप ने कहा इसा प्रस्ताओं वहन होलीका मेरी तो सबसे बड़ी चिंता तो विश्लो भक्त प्रहलाद है मुझे तो स्रिफ उसे विप्त्यो दंड देना है उसके बाद मेरी सारी चिंताएं दूर हो जाएगी तब होलीका ने कहा हाँ भईया मेरे पास एक रास्ता है जिसकी द्वारा आप प्रहलाद को मार सकते हो भईया आप तो जानते ही हैं मुझे भगवान ब्रह्मा से वर्दान प्राप्त है कि अगनी मेरा कुछ नहीं बिगार सकती जदी मैं प्रहलाद को अपनी गोद में बिठा कर अगनी में बैठ जाओं अर्थात सानिकों की सहायता से एक बरे जगह पर चीता जलाई जाए और उस अगनी में मैं प्रहलाद को अपनी गोद में लेकर बैठ जाओंगी मैं उसे कस कर पकर कर रखूँगी ताकि वह उस अगनी से निकल कर भागने ना पाए और उसी चीता में चल कर भस्म हो जाए उसके पश्चात प्रहलाद चल कर भस्म हो जाएगा और आपके मार्क का काटा भी साफ हो जाएगा तब हिरंकर्षप ने कहा अती उत्तम शिग्र ही मैं सैनिकों को आदेश देता हूं कि प्रहलाद के लिए एक बड़ी चीता तयार की जाए इसके बाद हिरंकर्षप ने अपने सैनिकों को यही आदेश दिया कुछी समय में खाली जगह पर विशाल लकणिया और घास फूस इकठी कर दी गए और उसके बीचों बीच होलिका प्रहलाद को अपनी गोद में लेकर बैट गई इसके पश्चात किरंकर्षप की आगया के मुसार उस चीता में आग लगा दी गई आग लगते ही प्रहलाद हमेशा की तरथ विश्णो विश्णो का नाम जखने लगा जैसे जैसे अगनी की आज उन तक पहुँचने लगी वैसे वैसे होलिका को उसकी तपन महसूस होने लगी वह अश्चर चकित थी क्योंकि इससे पहले अगनी ने उसे कभी ऐसा उनवर न आया और वह चीख चीख कर भगवान ब्रह्मा के दिये वर्दान को जूठा बताने लगी चल मुझसे चल हुआ है रमदेव का बर्दान जूठा है बचाओ कोई बचाओ पोलिका की बातों को सुनकर भगवान ब्रह्मा जी प्रकट हुने और बोले शायद तुम भूल रही ह मैं तुमसे कहा था कि यह तवी प्रभावी होगा जब तुम इसे स्वयम की रक्षा करने या दूसरों की भलाई केिए उप्योग करोंगी पर तमहरे हांथों से इस वर्दान का दूर उप्योग हुआ है तुमने इस वर्दान के द्वारा निर्दोंश ऑलक को मानने का कर सकती थी पहलाद की रक्षा तो सेम नारायम कर रहे थे इसलिए उसे कुछ नहीं हुआ बाहर खरे सभी सैनिक और हिरनकर्षप होलिका की चीख सुन रहे थे पर कोई होलिका को नहीं बचा सका देखते देखते होलिका का शरीर उस अगनी में जल कर घस्म हो गया जबकि भक्त पहलाद शक उशल बाहर आ गया तभी से उस दिन से होली का देहन के नाम से होली मनाया जाता है तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रिस करन ना भूले फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए जय सुकिष्णा